पिछले एपिसोड में हम बात कर रहे थे ब्लॉग्ड फैलुपीन ट्यूब के बारे में चलिए उसी बात को आगे बढ़ाता हूँ एक चटनी बहुत फायदा करती है इस चटनी के लिए आपको क्या करना है एक कटोरी कड़ी बत्ता ले लेना है इसमें चार कलिया लेसुन की डाल दें आप और एक छोड़ा सा टुकडा अद्रक का इसमें दो चम्मच शहर मिलाकर इसको पीस ले आप और ये जो चटनी आपकी तयार हुगए है एक चमच इस चटनी का अगर आप सिवन करते हैं लंबे समय तक सिवन करते हैं तो यह जो फैलोपियन ट्यूब आपकी ब्लॉक हो गई है इसमें बहुत आपको फायदा होता है इसके लावर कैस्टर ओयल की मसाज से भी बहुत फायदा होता है जैसे कि मैंने पिछले एपिसोड में भी आपको बताया था कि गर्मी से कोई भी चीज फैलती है और फैलोपियन ट्यूब अगर आपकी ब्लॉक है यानि कि उससे कोड़ गई है तो उसको अगर गर्मी पहुचेगी तो वो फैलेगी इसके लिए आपको क्या करना है कैस्टर ओयल से आपके जो पैल्विक एरिया है वहाँ पर अच्छी तरह से मसाज करनी है पहले उसके बाद एक कपड़ा लेना है और उसके पड़े में कैस्टर ओयल लगाकर अगर माइक्रोविक है आपके पास तो उसमें गर्म कर ले आप उसको या तवे पर रखकर गर्म कर लेना है तेल थोड़ा गरम हो जाना चाहिए और उसके बाद ये कपड़ा आपने जहां पे मसाज किया उसके उपर बिछा दे ताकि इसकी गरमी आपके पेट पे आपकी स्किन पे अंदर तक महसूस होनी चाहिए ये गरम इतना ही गरम रखना है कि सहन कर पाए बहुत ज्यादा गरम नहीं करना है तो इसकी जल सकती है वो उस कपड़े के उपर रख लें, ताकि ये जो गर्मी है बनी रहे, ये सेख अगर आप रेगुलर करते हैं, तो इससे भी जो फैलोपियन क्यूब में ब्लॉके जाई है, वो दूर होने लगती है, एक रेमेडी का और आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके लिए आपको क्या कर पर जाएंगे तो मिल जाते हैं, नहीं तो आप उनलाइन भी दिखेंगे तो ये मिल जाते हैं, ये सारे एक्वल क्वांटिटी में ले ले लेना है, मतलब अगर आपने 100 ग्राम सौफ लिये, तो 100 ग्राम ही सौट ले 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 लेना है, और 100 ग्राम ही आपको काला तिल ले काले तिल कोो है सारे पाुडर्स जो है इनको अची तरह से मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद स्में शेहद मिला देना है यह एक पेस्ट घैर हो जाए जैसे चवificial प्राश होता है उस तरह ends पेस्ट तयार हो जाए, आपको इसको और effective बराना है, तो इसमें half quantity में जितनी अपने अजवाइन मिला है उतना ही आप सतावरी का पाउडर भी मिला सकते हैं, सतावर पाउडर और ये सब mix करके, ये जो पेस्ट जैसा तयार हो गया है, ये खाना चम्मची, घी या बटर जो भी है इसको mix कर देना है और mix करके इसको morning में रख देना है चार-पांच गंटे इसको mix रहने देना है और उसके बाद रात को सोते समय यह जो हल्दी का mixture है गुन-गुने पानी के साथ आप इसका सेवन करें यह अंदर से inflammation ठीक करता है और आपकी ज तो आपको बहुत लाब मिलेगा इसके अलावा कम से कम धाइस से तीन लिटर पानी जरूर पी है जो कि सीजनल फूक रूत वह उनका सेवन करें आप पईते का सेवन सेवन कर सकते हैं आप अंभूर जो काले वाले अंभूर होते यह बहुत फाईदा करता है जैसे अब ही आम वेसे हमने फैलोपियन ट्यूब जिनकी ब्लॉक है और जिनको प्रेगनेंसी की प्रॉब्लम में प्रॉपर डाइट बनाई हुई है वो डाइट में आने वाले किसी एपिसोड में आपको बताऊंगा जिसमें ज्यादा ज्यादा हम रॉव एजटेबल्स का इस्तेमाल करते हैं और उसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है तो फिलाल इन रेमेडीज का अगर आप इस्तेमाल करेंगे और साथ में फिजिकल एक्सराइज करेंगे तो यह जो फैलोपियन ट्यूब आपकी ब्लॉक है यह वापस खुल जाएगी अगर आपकी भी कोई समस्या है तो आप म हमारे मकसद में हमारा साथ थे हैं हमारा मकसद है ज्यादा ज्यादा लोग घर पेटे इस्वास लाप पाएं तो ज्यादा ज्यादा हमारे वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूले धन्यबाद